Maharashtra के पूर्व गृह मंत्री और एनसीपी नेता अनिल देशमुख पर ईडी द्वारा शिकंजा कसने के बाद महाविकास आघाडी गठबंधन सरकार में हड़कंप मचा हुआ है। सचिन वाजे और परमबीर सिंह ने देशमुख पर 100 करोड़ रुपए महीना वसूली करवाने के आरोप लगाए थे। उसी मामले में ईडी ने 10 से ज्यादा बार मालिकों से बातचीत कर उनके बयान दर्ज कर लिए हैं। इस वसूली कांड की तह तक पहुंचने के लिए अनिल देशमुख के पीए और उनके पीएस को ईडी गिरफ्तार कर चुकी है एवं 1 जुलाई तक ये दोनों ईडी के शिकंजे में रहेंगे। इस दौरान इनसे ईडी वसूली कांड और वसूली गैंग के बारे में पूछताछ करेगी। केंद्रीय एजेंसी ईडी की इस कार्रवाई से NCP supremo Sharad Pawar और उखाड़ दिया वाले पत्रकार Sanjay Raut बौखलाए हुए हैं। वसूली कांड को लेकर के पहले ही खुलासा हो चुका है कि अनिल देशमुख सचिन वाजे से हर महीने 100 करोड़ रुपए वसूली के तौर पर लेते थे। वसूली करने वाला सचिन वाजे और परमबीर सिंह चिल्ला चिल्ला कर कह रहे हैं कि वो मुंबई में बार वालों से हर महीने करोड़ों रुपए की वसूली करते थे। बार के मालिक ईडी को अपना लिखित बयान दे चुके हैं कि उनसे पैसा लिया जाता था। इस ब्लैक मनी को वाइट करने वाली सेल कंपनियां जो अनिल देशमुख के बेटे चला रहे थे, कोलकाता में पकड़ी जा चुकी है। वसूली कांड पर इतना सब कुछ खुलासा होने के बावजूद भी अनिल देशमुख कह रहे हैं कि इस 100 करोड़ रुपए वसूली कांड में उनका कोई हाथ नहीं है। ऊपर से sharad pawar और Sanjay Raut अनिल देशमुख का बचाव करते हुए केंद्र सरकार पर ही उंगलियां उठा रहे हैं। इनके द्वारा ईडी को मोदी सरकार के इशारे पर चलने वाली प्राइवेट कंपनियां बता दी गई है। क्या महाराष्ट्र की जनता बेवकूफ है जो एनसीपी प्रमुख sharad pawar, अनिल देशमुख और Sanjay Raut की इस बकवासबाजी पर विश्वास करेगी? कुल मिलाकर अनिल देशमुख के दो गुर्गे ईडी के शिकंजे में आने से उद्धव सरकार की सारी पोल पट्टी खुलकर सामने आने वाली है और इसी डर के चलते उद्धव सरकार के नेताओं में खलबली मच गई है, जिसके कारण बौखलाए Sanjay Raut और sharad pawar ईडी की कार्रवाइयों पर सवाल खड़े कर रहे हैं। अनिल देशमुख की गर्दन पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। ईडी देशमुख को पेश होने के लिए कई बार सम्मन कर चुकी है, लेकिन अब एनसीपी नेता की गिरफ्तारी अंतिम पड़ाव पर है। इसलिए महाराष्ट्र की उद्धव सरकार में जो वसूली का खेल चल रहा था, उसकी पोल खुलने के डर से महाविकास आघाडी गठबंधन के नेता बौखला चुके हैं। हालांकि उद्धव सरकार में बराबर की पार्टनर कांग्रेस के नेताओं ने अनिल देशमुख के 100 करोड़ रुपए वसूली कांड को लेकर के एनसीपी को जिम्मेदार ठहराया था। उद्धव सरकार में तीनों पार्टियों के नेताओं में आपसी मतभेद के चलते पहले से ही कई तरह के कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन अब ईडी की कार्रवाई के बाद उद्धव सरकार पर संकट के गहरे बादल मंडराने शुरू हो चुके हैं। बताया जा रहा है कि अनिल देशमुख पर ईडी द्वारा होने वाली कार्रवाई के मामले में NCP supremo Sharad Pawar BJP नेता देवेंद्र फडणवीस से आज फिर मुलाकात कर चुके हैं। हालांकि पहले भी ईडी की इस कार्रवाई को लेकर के sharad pawar गुजरात पहुंचकर अमित शाह से रात के अंधेरे में एक फार्म हाउस पर बैठक कर चुके हैं, जिसमें प्रफुल्ल पटेल भी शामिल थे। महाविकास आघाडी गठबंधन में शिवसेना की खुलने वाली पोल से बचने के लिए Uddhav Thackeray भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से मुलाकात कर चुके हैं। ईडी के शिकंजे से बचने के लिए Uddhav Thackeray मोदी जी की शरण में पहुंचे थे, जिसके बाद शिवसेना की घर वापसी के भी संकेत मिले थे। अब उद्धव सरकार में मचे बवाल के दौरान बताया जा रहा है कि अनिल देशमुख की गिरफ्तारी पर महाविकास आघाडी गठबंधन सरकार का भविष्य तय होगा। यदि ईडी अनिल देशमुख की गिरफ्तारी करती है तो समझ लीजिएगा अमित शाह और sharad pawar के बीच में बात नहीं बनी और अनिल देशमुख को गिरफ्तार ईडी द्वारा नहीं किया जाता है तो ये मानने में कोई हर्ज नहीं है कि आने वाले समय में एनसीपी और बीजेपी नेताओं के बीच में नजदीकियां बढ़ेगी। दूसरी तरफ अनिल देशमुख की गिरफ्तारी के बाद शिवसेना नेताओं पर केंद्रीय एजेंसियां रियायत बरतती है तो शिवसेना की घर वापसी भी होने के चांसेस हैं वो बढ़ जाएंगे। ऐसे में कुछ लोगों का मानना है कि तीनों पार्टियों के बीच में पड़ी दरार का बीजेपी फायदा उठा सकती है, लेकिन कुछ राजनीतिक पंडितों का ये भी मानना है कि भारतीय जनता पार्टी, एनसीपी और शिवसेना दोनों से ही दूरियां बना करके रहना चाहती है, लेकिन महाराष्ट्र में दोबारा चुनाव करवाने को लेकर के किसी तरह का समझौता एनसीपी और बीजेपी या फिर बीजेपी और शिवसेना के बीच में हो सकता है, जिसका आने वाले समय में सबूत भी मिलेगा। कुल मिलाकर के इतना तो साफ हो चुका है कि NCP, Congress, शिवसेना तीनों पार्टियों के महाविकास आघाडी गठबंधन में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। बस उद्धव सरकार गिरने के कगार पर आ चुकी है, उद्धव सरकार की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। हालांकि एनसीपी और बीजेपी नेताओं के बीच में किसी तरह का समझौता होने की बात को फिलहाल टाला जा रहा है, क्योंकि NCP supremo Sharad Pawar, Uddhav Thackeray और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की मुलाकात के बाद सरकार बचाने के लिए गिड़गिड़ाने लगे थे, जो बीजेपी एनसीपी के बीच की अनबन को दर्शा रहा है। तो दूसरी तरफ शिवसेना नेताओं द्वारा मोदी सरकार की तारीफ होना इस बात का सबूत है कि कोरोना का प्रकोप खत्म होने के बाद महाराष्ट्र में दोबारा चुनाव भी हो सकते हैं। भविष्य में काफ़ी कुछ बदलाव महाराष्ट्र की राजनीति में देखने को मिलेगा, इसमें कोई शक नहीं है। कुल मिलाकर के महाराष्ट्र की राजनीति में ईडी की कार्रवाइयों ने हड़कंप मचा करके रख दिया है। एनसीपी नेता या यूं कहें कि महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री द्वारा जो 100-100 करोड़ रुपए महीना की जो एक, एक अधिकारी से वसूली करवाई जा रही थी, उसको लेकर के ईडी ने अपना जांच का दायरा बढ़ा दिया है, जिसके चलते जो अनिल देशमुख के पर्सनल सेक्रेटरी हैं या पर्सनल असिस्टेंट हैं, उन दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। अब उनसे पूछताछ की जाएगी और इसके साथ ही अनिल देशमुख के दो बेटों की जो सेल्स कंपनियां कोलकाता के अंदर चल रही थी, ममता बनर्जी की कोलकाता में चल रही थी, उनको ईडी द्वारा पकड़ लिया गया है। ऐसे में कई छापेमारी भी हो चुकी है जो महाविकास आघाडी गठबंधन सरकार में कई तरह के हड़कंप मचा चुकी है। यानी कि 100 करोड़ रुपए हर महीने वसूली जो यहाँ पर महाराष्ट्र के अंदर की जाती थी, उस ब्लैक मनी को वाइट करने का काम अनिल देशमुख के बेटे अपने सेल्स कंपनियों के जरिए करते थे। कुल मिलाकर महाराष्ट्र की राजनीति में हड़कंप मचा हुआ है। कभी संजय राउत कांग्रेस पर किसी तरह का कटाक्ष कर देते हैं, कभी NCP supremo Sharad Pawar को लेकर के बोल देते हैं। पिछले दिनों ही संजय राउत की तरफ से राहुल गांधी को नानी याद दिलाई गई थी और आज फिर से संजय राउत की तरफ से मोदी सरकार पर कई तरह के कटाक्ष किए गए। हालांकि चार दिन पहले ही यही उखाड़ दिया वाले पत्रकार संजय राउत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को देश का सबसे अच्छा और सबसे बड़ा नेता बता रहे थे। ये अलग बात है कि चार दिन बाद जैसे ही ईडी की कार्रवाइयां महाराष्ट्र में शुरू हुई तो उसके बाद संजय राउत ने एक तरह से मोदी सरकार पर जो जहर उगलना है वो शुरू कर दिया है। दूसरी तरफ महाराष्ट्र के महाविकास आघाडी गठबंधन सरकार की राजनीति में हर रोज गणित बदल रहा है। ajit pawar और sharad pawar के बीच की दरार को लेकर के भी चर्चाएं तेज चल रही है। शिवसेना के नेताओं की तरफ से, शिवसेना के विधायकों की तरफ से भी Uddhav Thackeray को पत्र लिख करके कहा जा रहा है कि एनसीपी और कांग्रेस के साथ आकर के उन्होंने सबसे बड़ी गलती कर दी, इससे शिवसेना का दी एंड हो जाएगा, हमें बीजेपी के साथ जाना चाहिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का समर्थन ही हमें सूट करता है। कुल मिलाकर के महाराष्ट्र की राजनीति में पल पल बदल रहा है ये राजनीतिक गणित एक बड़े बदलाव की ओर साफ साफ इशारा है। आने वाले समय में रीपोल को लेकर के भी चर्चाएं तेज होगी, क्योंकि फिलहाल ये तो साफ हो चुका है कि भारतीय जनता पार्टी ना ही तो एनसीपी के साथ और ना ही शिवसेना के साथ मिलकर के सरकार बनाएगी, बल्कि देवेंद्र फडणवीस दोबारा विधानसभा चुनाव में उतरना पसंद करेंगे। और उसी को ध्यान में रखते हुए बीजेपी का केंद्रीय नेतृत्व एनसीपी और शिवसेना से किसी तरह की बातचीत पर समझौता कर सकता है, लेकिन जिस तरह से घोटालेबाजों पर ईडी कार्रवाई कर रही है वो काफ़ी काबिल तारीफ है। कहा जा सकता है कि आने वाले समय में केंद्रीय एजेंसियों की जो कार्रवाइयां हैं उनसे बचने के लिए शिवसेना और एनसीपी दोनों के दोनों ही भारतीय जनता पार्टी या यूं कहें कि मोदी सरकार के कदमों में जाकर के गिरेगी, इसमें कोई शक नहीं है। फिलहाल महाविकास आघाडी गठबंधन सरकार को लेकर के अनिल देशमुख की गिरफ्तारी पर जो कयास लगाए जा रहे हैं उस पर आपके क्या विचार हैं? क्या ईडी अनिल देशमुख की गिरफ्तारी करेगी? इस पर आप अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली बड़ी अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।